नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो देखा जाए तो एक इंश्योरेंस सेक्टर से बिलोंग करते हैं और इंश्योरेंस सेक्टर से जितने सारे कंपनीज है उनमें से आप एल आई सी भी देख सकते हैं, एच डी एफ सी भी है, बजाज भी है, साथ ही साथ गवर्नमेंट के कुछ इंश्योरेंस कंपनी है। तो आज मैं एक ऐसे इंश्योरेंस कंपनी के बारे में बात करूंगा जो एक गवर्नमेंट कंपनी होने के नाते भी एक फ्यूचरिस्टिक इंश्योरेंस कंपनी है। तो आप कहेंगे सर कंपनी का नाम क्या है, उसके बारे में डिटेल्स यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information update इसी चैनल के माध्यम से मिलता रहेंगे। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो कंपनी का नाम कौन सा है? कंपनी का नाम है general insurance corporation of India. ये टोटली एक पी एस यू कंपनी है, एक गवर्नमेंट कंपनी आप बोल सकते हैं, क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी गवर्नमेंट के पास ही है। तो एक जनरल इंश्योरेंस के ऊपर कंपनी काम करते हैं। तो देखिए, इंश्योरेंस अलग-अलग कैटेगरीज के होते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस होते हैं, जनरल इंश्योरेंस होते हैं, लाइफ इंश्योरेंस होते हैं। तो ये जो कंपनी है वो टोटली जनरल इंश्योरेंस के ऊपर काम करते हैं। देखिए, एक बार मैं आपको वीडियो भी बना के दिया था कि गवर्नमेंट इंश्योरेंस सेक्टर के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस रखे हुए हैं। देखिए, आज गवर्नमेंट बहुत सारे स्कीम भी लेके आए हैं, आ, मतलब कम पैसे में आपको लाइफ इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस आपको दे रहा है, और वो भी बहुत कम पैसे में, और बहुत सारे इंश्योरेंस फ्री में भी आपको मतलब किया गया है गवर्नमेंट के माध्यम से। तो जनरल इंश्योरेंस जो है वो टोटली गवर्नमेंट प्रोजेक्ट है, मतलब टोटली गवर्नमेंट का इंश्योरेंस है। इस कंपनी के डिटेल्स के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे general insurance corporation of India limited, यहाँ पे देखिए आ, मतलब जिसका short form G I C Re is central public sector undertaking, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का कंपनी है, ownership of ministry of finance government का है। देखा जाए तो इट वाज इनकॉर्पोरेटेड, आप देख सकते हैं ट्वेंटी सेकेंड नवंबर 1972। तो कंपनी स्टार्ट हुए थे 1972 से और कंपनी का जो बिजनेस है वो चल रहा है 1956 से। तो कंपनी जब स्टार्ट हुआ तब से देखा है तो कंपनी अलग-अलग कंट्रीज़ के साथ भी बिजनेस कर रहे हैं, अलग-अलग कंट्रीज़ को भी, भी जनरल इंश्योरेंस बेच रहे हैं, जिसमें आप देखेंगे तो जर्मनी भी है, स्विट्ज़रलैंड है, फ्रांस है और भी बहुत सारे कंट्रीज़ है। चलो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं नंबर ऑफ लोकेशंस, कहाँ कहाँ पे लोकेशंस है इसका, ऑफिस है कहाँ पे, दुबई में है, यहाँ पे देख सकते हैं, कुआला लुम, लंपुर में है, साथ ही साथ लंदन में है, साथ ही साथ मस्क्यू में है। आ, तो इस तरीके से वर्ल्ड वाइड में कंपनी का बिजनेस चलते रहता है। तो अभी इस कंपनी का आ, डिटेल्स तो आपको मैं दिखा चुका हूँ, अभी आपको फाइनेंशियल डिटेल्स मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो चलो सबसे पहले फाइनेंशियल डिटेल्स आपको दिखा दूँ। देखिए जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन जो कंपनी है वो कोई छोटा मोटा कंपनी नहीं है, 24,000 करोड़ के आसपास है। और इस कंपनी की एक खासियत है, कंपनी गवर्नमेंट कंपनी होने के नाते भी कंपनी के एक रुपया भी कर्जा नहीं है, टोटली जीरो डेप्थ है। ये सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है इस कंपनी का। देखिए जीरो डेप्थ होने का फायदा क्या है, मान के चलिए आपने इस बार 500 करोड़ का प्रॉफिट किया, दूसरी बार मान के चलिए 200 करोड़ का प्रॉफिट किया, तीसरे सालों में देखा है तो आपका प्रॉफिट 50 करोड़ के आसपास हुआ, तो आपका प्रॉफिट मार्जिन तो गिरते जा रहा है, मगर आपको बैंक को कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आपने तो कोई लोन नहीं लेके रखा। तो यही सबसे ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है कोई भी कंपनीज के लिए। तो इस कंपनी ने किस तरीके से ग्रोथ किया, चलो वो आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले कंपनी का पी रेशियो देखेंगे तो 5.77 रुपीज़ के आसपास है। तो कंपनी का return of equity, return of capital employed उतना खास नहीं है। तो आप कहेंगे सर कंपनी में तो पॉजिटिविटी उतना खास नहीं देखने को मिला। हाँ, कुछ पॉइंट्स आपके साथ मैं जरूर शेयर करूंगा जो बहुत पॉजिटिव है। जैसे कंपनी का बुक वैल्यू कितना है, 203 रुपीज़ के आसपास। तो कंपनी का करंट प्राइस कितना है, 140 रुपीज़ के आसपास। देखिए जब आप वीडियो देखेंगे शायद वो डेटा चेंज हो सकते हैं। तो कंपनी का डिविडेंड पे आउट कितना है, 1.58 रुपीज़ के आसपास। इस, इसका मतलब 19% के आसपास आपको डिविडेंड दिया। तो कंपनी में देखिए वैल्यूएशन के हिसाब से मार्केट कैप टू सेल्स एकदम ना के बराबर है। इस कंपनी में सबसे जो दो पॉइंट्स मुझे खासियत लगा, पहले तो कंपनी का कर्जा जीरो है, दूसरी बात कंपनी का सेल्स डाउन होने के बाद भी प्रॉफिट ग्रोथ बहुत शानदार है, क्योंकि आपको प्रॉफिट ग्रोथ दिखा दूँ तो 73.6% के आसपास है, सेल्स ग्रोथ 1.31% का नेगेटिव है। तो प्रॉफिट ग्रोथ का पहले भी इस तरीके से था, वो भी आपको दिखा दूँ। देखिए कंटिन्यूसली कंपनी सेल्स का पॉजिटिव में था, इस बार थोड़ा सा वीकनेस देखने को मिला। कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ भी देखिए पॉजिटिव में था, बीच में थोड़ा सा वीकनेस था, अभी फिर से वो रिकवरी कर चुके हैं। तो कंपनी के देखिए यहाँ पे डेटोस जो सॉरी कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स के हिसाब से देखा जाए, कंपनी का market cap to sales point five three percent के आसपास है। इसका मतलब मार्केट कैप टू सेल्स बहुत अच्छी तरीके से देखने को मिला है। तो कंपनी का देखिए प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन किया। बीच में सिर्फ कोविड के सिचुएशन में कंपनी का लॉसेस हुआ था, उसके बाद क्योंकि इस टाइम लोगों ने इन्वेस्टमेंट करना कम किया, इंश्योरेंस करना कम किया, क्योंकि उस टाइम लोग घर बैठे थे, लोगों बहुत से लोगों के पास जॉब नहीं था, काम नहीं था, तो वो कहाँ से इस तरीके से पैसा डालकर इन्वेस्टमेंट करता। तो इसीलिए इस टाइम में लॉसेस देखने को मिला और फिर से कंपनी ने वो लॉसेस को रिकवरी भी किया और कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन किया।
तो कंपनी का जो प्रॉफिट एंड लॉस के परसेंटेज है, मतलब आपका जो सी ए जी आर परसेंटेज, तो ये चीज़ आपको बिग नेगेटिव दिखेगा, क्योंकि मैं बहुत बार बोल चुका हूँ गवर्नमेंट कंपनी में सब कुछ अच्छा देखने के बाद भी कुछ पॉइंट्स आपको वीकनेस दिखेगा, जिसके कारण स्टॉक में लगातार लगातार नेगेटिविटी आपको सामने जरूर देखने को मिलेगा। तो कंपनी के return of equity, return of capital employed के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे परसेंटेज वाइज आप देख सकते हैं। और बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ तो कंपनी का देखिए कर्जा जो जीरो है। मैं सबसे, मुझे सबसे जो चीज़ अच्छा लगा, कंपनी में कोई लॉन्ग टर्म के लिए भी कर्जा नहीं है, कोई शॉर्ट टर्म के लिए भी कर्जा नहीं है। कंपनी टोटली खुद के पैसे से बिजनेस कर रहा है, कोई भी लोन लेके नहीं ले, लेके रखा है। तो कंपनी का रिजर्व भी धीरे धीरे करके ग्रोथ हो रहा है, ये भी एक पॉजिटिव साइन है। और तीसरी बात, कंपनी का कैश फ्लो भी कंपनी अच्छी तरीके से मेंटेन भी कर रहा है। इसका मतलब हाथ में टाइम टू टाइम कैश भी आ रहा है, ये भी एक पॉजिटिव साइन देखने को मिला। इन्वेस्टर के बारे में बात करें तो प्रोमोटर के पास कितना है, 85% का होल्डिंग है। तो 85% का होल्डिंग प्रोमोटर के पास है। एफ एस के पास 0.46% के आसपास होल्डिंग है। डी एस के पास 11.7% के आसपास होल्डिंग है। पब्लिक के पास 2.68% का होल्डिंग है। तो ओवरऑल बात करूँ, यहाँ पे जो होल्डिंग का जो पीरियड है, होल्डिंग का जो डेटा है, तो देखा जाए तो सबसे ज़्यादा होल्डिंग प्रोमोटर के बाद डीएस के पास है। तो एक चीज़ मैं जरूर कहूँगा, यहाँ पे डीआईएस कौन से है वो भी तो देख लीजिए, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। आप सभी जानते हैं एक गवर्नमेंट कंपनी ही सारे के सारे गवर्नमेंट कंपनी के ऊपर निवेश करके रखते हैं, तो उनका नाम है लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। अभी आपको चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो कंपनी का चार्ट पैटर्न में एक चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा। कंपनी देखिए एक सिक्स मंथ में कंपनी करीबन करीबन 26% तक रिटर्न दे चुके हैं। यही रिटर्न देखकर बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया, सर अभी क्या निवेश करने सही टाइम होगा? तो चलो प्रीवियस डेटा भी दिखा दूँ। एक साल में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, 2% के आसपास रिटर्न दिया। 5 साल में कंपनी का हालत खराब हो चुके हैं, 63% का लॉसेस दिया, लॉसेस प्रॉफिट नहीं लॉसेस दिया। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न करते हो तो 66% का ही लॉसेस देखने को मिलेगा। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स, जिस डिटेल्स में आपको यही चीज़ देखने को मिला जो कंपनी कंटिन्यूसली लॉसेस 10 में जा रहा है। तो कंपनी का मैं data as a long term chart pattern के हिसाब से दिखा दूँ तो यहाँ पे 1 वीक का कैंडल पैटर्न आपके सामने ओपन है। कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब से लेकर लगातार लगातार गिरावट हुआ। तो कंपनी गिरावट के माहौल में कंपनी फिर से रीबैक किए थे 2019 में, और जो रीबैक था वो छोटा मोटा करेक्शन था और उसको सस्टेन नहीं कर पाया, तो कोविड के सिचुएशन में और भी ज़्यादा गिरावट हो गया और कंपनी लोग किए थे करीबन करीबन 83 रुपीज़ के आसपास। तो इस 83 रुपीज़ से कंपनी फिर से खड़ा हो गया और फिर से उसको सस्टेन नहीं कर पाया, फिर से लगातार गिरावट देखने को मिला। तो मैं जरूर कहूँगा इस तरीके से कंपनी के ऊपर निवेश करने से पहले एक बार नहीं चार-चार बार सोच लेना। कंपनी सस्ते दाम में मिला है, 150-60 रुपीज़ में मिला है, इसका मतलब इस कंपनी के ऊपर निवेश करके आप आपका फंड डबल करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से मत सोच कर निवेश मत करिएगा। हाँ, एज ए ट्रेडर लोगों को काम है ट्रेड करना तो वो अलग बात है। एज ए इन्वेस्टर इस तरीके से कंपनीज के बारे में सोचेंगे तो आपका जो पोर्टफोलियो है वो शायद मुझे नेगेटिव में देखने को मिल सकता है। तो ये था मेरा एनालिसिस। अब मेरे एनालिसिस गलत भी जा सकते हैं, तो आप आपके हिसाब से रिसर्च करना, क्योंकि टोटल वीडियो एजुकेशन पर्पस में दिया गया है। तो मिलते हैं इसी तरीके से नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।